नमस्कार दोस्तों, Learn with PKB आपके अपने यूट्यूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों कैसे आप सभी? आज के वीडियो में गाइस यार हम कुछ इंपॉर्टेंट न्यूमेरिकल करेंगे। सबसे पहले तो दो न्यूमेरिकल आपको करवाऊंगा और उसके बाद एक थोड़ा सा और टॉपिक है रजिस्टर से रिलेटेड वो करवाऊंगा। काफ़ी सिंपल है यार गाइस, और कल जो मैंने करवाया था उससे रिलेटेड भी काफ़ी रहने वाला है। तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो वो वीडियो भी देख लीजिएगा। ये वीडियो है दोस्तों उन स्टूडेंट्स के लिए जो VLDA की तैयारी कर रहे हैं या फिर haryana agriculture university 6 year programme और पंजाब एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी 6 ईयर प्रोग्राम की तैयारी कर रहे हैं। तो साइंस का ये लेक्चर है, मैं आपको बता देता हूँ, फोर्थ लेक्चर। चलिए यार गाइस शुरू करते हैं, let's start learning with PKB। तो गाइस यार कल मैंने आपको एक टॉपिक करवाया था, उससे रिलेटेड एक सम आ रखा है। आप देखिए, the length of resistance of a wire, एक वायर की रेजिस्टेंस दे रखी है 5 ओम और उसकी लेंथ जो है उसको डबल्ड कर दिया जाता है, is doubled by stretching, यानी कि ये वायर है इसको खींचकर इसकी लेंथ डबल कर दी जाती है। तो नई रेजिस्टेंस क्या होगी वो आपको बताना है। मैंने आपको कल बताया था कि इस तरह से अगर वायर है उसकी अगर हम लेंथ को डबल करेंगे, अगर इसकी लेंथ को खींचकर डबल करें तो ये एक तो अपने आप पतला हो जाएगा, पतला हो जाएगा तो इसकी रेजिस्टेंस जो वो इंक्रीज हो जाएगी। अभी इंक्रीज कितनी होगी, कितनी बढ़ेगी वो आपको बताना है, वो हमें पूछ रखा है। तो सबसे पहले तो फॉर्मूला किया था यार, आर यानी कि resistance is equal to rho L by A. तो यहाँ पर रो क्या है, रेजिस्टेंस, रो सॉरी आर है रेजिस्टेंस, रो है resistivity, L length of wire और ए क्रॉस सेक्शनल एरिया जो कि ये वाला एरिया होता है वायर का। तो अभी हमें ये ऑलरेडी दे रखा है 5 ओम और नई रेजिस्टेंस क्या होगी, नई रेजिस्टेंस को हम आर डैश मान लेते हैं। नई रेजिस्टेंस क्या होगी, रो तो एज it is आ जाएगा। लेंथ क्या है यार गाइस, यहाँ पर दे रखी है डबल कर दी जाती है इसको खींचकर, तो पहले एल था तो डबल करेंगे तो ये टू एल हो जाएगा। अभी मैंने आपको बताया कि एरिया जो है वो अगर इसको खींचकर डबल करेंगे तो ये हाफ हो जाएगा, यानी कि इसको अगर हम खींचकर या फिर आप रबड़ लेते हो एक, उसको स्प्रेड करते हो, स्प्रेड करते हो तो पतला हो जाता है अपने आप। इसी तरह इसका भी एरिया कम हो जाएगा और वो भी हाफ हो जाएगा ए बाई टू। अगर आपने थोड़ी बहुत मैथमेटिक्स पढ़ी है, VLDA वालों ने तो पढ़नी ही है, तो ये आपको पता होना चाहिए कि 2 ऊपर चला जाता है। अगर एक के डिवाइड में एक और टर्म होती है, उसके डिवाइड में एक और टर्म होती है तो वो ऊपर चली जाती है। तो हम इसको किस तरह से लिख सकते हैं, ये 2 जो है यहाँ से मिट कर यहाँ पर आ जाएगा इसके मल्टीप्लाई में। अभी टू इंटू टू क्या हो जाएगा, 4, तो ये हो गया 4 इंटू रो इंटू ये एल भी यहाँ पर लिख देता हूँ बाई ए। इस तरह से ये एक सिंपल सा टर्म, सिंपल सी टर्म बन गई है, हम ये कह सकते हैं। अभी क्या है, रो एल बाई ए जो है ये एज it is रहेगा, ये 4 मल्टीप्लाई में ये इस, इसके डिवाइड में हो जाएगा इधर आके, ठीक है। ये देखिए ये 4 यहाँ पर है, ये इधर आके डिवाइड में हो जाएगा। तो हमारे पास इसके इक्वल में ये आ गया और इसी के इक्वल में ये आ गया। ये इधर वाले दोनों सेम हैं, इधर वाले दोनों सेम होते हैं तो इनको भी हम इक्वल पुट कर सकते हैं। यानी कि ये दे रखा है हमें 5 ओम और ये इधर आर डैश बाई फोर आ रहा है, तो इसको हम क्या करेंगे, R dash by four is equal to 5 ohm put कर देंगे।
अभी ये फोर है, इधर जाए मल्टीप्लाई में होगा तो ये आ जाएगा ट्वेंटी और हमें मिल जाएगा न्यू रजिस्टेंस। तो न्यू रजिस्टेंस होगी ट्वेंटी ओम। इस सम का आंसर यही आएगा, ये आपको आना चाहिए। तो गाइज यार इसको मैं मतलब आपको इस तरह का एक और सम दे देता हूँ। यहाँ पर आप डबल्ड की जगह लिख लो फोर टाइम्स, फोर टाइम्स यानी कि लेंथ ऑफ वायर को खींचकर फोर टाइम्स कर दिया जाता है। पहले एल थी तो उसको फोर एल कर दिया जाता है। तो आंसर क्या आएगा ये आप आंसर कमेंट बॉक्स के अंदर मेरे को कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो गाइज यार उसके बाद एक और सम दे रखा है, सेकंड सम, उसको हम दे देते हैं नेम और resistance of a metal wire of length, आपको लेंथ दे रखी है वन मीटर, ठीक है। यहाँ पर वन मीटर लेंथ दे रखी है, डायमीटर उसका दे रखा है आपको zero point five M M, ये मीटर में है, ये मिलीमीटर में ध्यान रखना है, आगे बताऊंगा क्यों रखना है। और रेजिस्टेंस यानी कि are they रखा है फोर ओम और यहाँ पर टेम्परेचर आपको दे रखा है ट्वेंटी सेवन डिग्री सेल्सियस। तो इसी टेम्परेचर के ऊपर आपको रेजिस्टिविटी कैलकुलेट करनी है, यानी कि टेम्परेचर सेम रहेगा। तो आपको एक फॉर्मूला करवाया था यार, वही formula R is equal to rho L by A, आपको कैलकुलेट करनी है रेजिस्टिविटी, रेजिस्टिविटी यानी कि रो कैलकुलेट करना है। अब रो इसको हम यहाँ पर वन लगाकर क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ पर रो की वैल्यू लास्ट में आ जाएगी, rho is equal to R into A by L, ये फॉर्मूला बन जाएगा रेजिस्टिविटी का। अभी हमें ए भी निकालना है, एल दे रखा है और are they रखा है। एक यार एरिया होता है क्रॉस सेक्शनल एरिया और उसका फॉर्मूला होता है pi into D square by four. Pi की वैल्यू होती है यार बाईस बटे सात, जो आपको पता होनी चाहिए, मैथमेटिक्स इतना आना चाहिए आपको सभी को। पाई की वैल्यू बाईस बटे सात होती है, तो बाईस बटे सात यहाँ पर लिखूँगा मैं, और D square by four, D square, D यानी कि ये दे रखा है जीरो पॉइंट फाइव। अब ये यहाँ पर क्या है एम एम के अंदर, तो इसको हम मीटर में कन्वर्ट करेंगे तो इसको मल्टीप्लाई करेंगे टेन की पावर माइनस थ्री से, और इसका हमें करना है स्क्वायर और नीचे है फोर। तो इसको हम क्या करेंगे, बाईस बटे सात एज it is पड़ा है और यहाँ पर जीरो पॉइंट पाँच है, इसका स्क्वायर करोगे तो आएगा जीरो पॉइंट पच्चीस, करके देख लेना, जीरो पॉइंट पाँच इंटू जीरो पॉइंट पाँच जब आप करोगे तो जीरो पॉइंट पच्चीस आएगा। इंटू टेन की पावर माइनस थ्री का स्क्वायर करोगे तो टेन की पावर माइनस सिक्स हो जाएगा। वी एल डी वालों को तो करवा रखा है मैंने, आप भी ये फॉर्मूला कर लेना। अगर टेन की पावर कुछ दे रखी है उसके और पावर में है तो इन दोनों पावर्स को मल्टीप्लाई करके यहाँ पर लिख देते हैं, जैसे तीन दूनी छः होता है, यानी कि थ्री इंटू टू करें तो सिक्स आएगा, यहाँ पर फोर। अभी क्या करना है, बाईस बटे सात, यहाँ पर देखिए यार गाइज जीरो पॉइंट पच्चीस है, इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, पच्चीस बटे सौ लिख सकता हूँ, यानी कि यहाँ पर सौ लिख देते हैं। अभी पच्चीस एकम पच्चीस, पच्चीस चौके सौ होता है तो इसको कैंसिल कर देंगे, ठीक है। अब ऊपर आ गया टेन की पावर माइनस सिक्स, नीचे आ गया चार इंटू चार यानी कि फोर इंटू फोर सिक्सटीन, तो ये आंसर आ गया है ए का, ए इसके इक्वल आ गया है। अभी इस फॉर्मूला के अंदर पुट करते हैं तो रो निकालना है, are they रखा है हमें फोर ओम इंटू एरिया हमने निकाल लिया है बाईस बटे सात, इंटू टेन की पावर माइनस सिक्स बटे सोलह। एल की वैल्यू है वन, तो इसको लिखने की ज़रूरत ही नहीं है, वन से यहाँ पर डिवाइड करना है तो कर दो, कोई दिक्कत नहीं है इसको, लेकिन इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। अभी इसको कैंसिल करते हैं, यह आ जाएगा twenty two by twenty eight into ten की पावर माइनस सिक्स। इसको सॉल्व करो तो गाइस यार मैं डायरेक्टली आपको आंसर बता देता हूँ, zero point six into ten की power minus six, zero point six into ten की पावर माइनस सिक्स ओम, ये आपका आंसर आ जाएगा, ये आपकी रजिस्टिविटी आ जाएगी। तो इस तरह से सॉल्व कर सकते हो। अगर कहीं से समझ नहीं आए तो मेरे को बता देना। आज की वीडियो में यार गाइस सिर्फ सम ही करेंगे, नेक्स्ट वीडियोज़ में अगर और टॉपिक रहते हैं तो वो मैं आपको कराऊंगा। अगर आपको यह वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। जल्दी अगली वीडियो मिलते हैं, तब तक के लिए ध्यान रखें। आपका दिन सूर्य दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम।